सो, यहाँ मेरे पास है दुनिया का सबसे पहला ट्रांसपेरेंट Vivo S1 Pro और इसमें जो battery का प्रॉब्लम आ रहा है, फ़ोन अपने आप ही जो है रिस्टार्ट हो जा रहा है। तो इसमें हम लोग चेंज करेंगे battery और फ़ोन जो है मैंने पहले से ही ओपन करके रखा हुआ है और इसमें जो है मुझे battery change करनी है। लेकिन इसमें मैं जो है vivo या फिर कोई भी अदर ब्रांड की battery यूज़ नहीं कर रहा हूँ जो कि रेगुलर आपको मार्केट में मिल जाएगी। मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ एक Samsung Note 20 Ultra की battery, जो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे 4500 mAh की battery है, 17.46 वाट आवर की। और अगर इस vivo की मैं बात करूँ तो इसमें भी आपको मिल जाएगा 4500 mAh और 17.41 वाट आवर की कैपेसिटी। तो सबसे पहले जो है samsung की battery को साइड पे रखेंगे और इस battery को जो हम रिमूव करेंगे इस फ़ोन से, कुछ इस तरह से इजीली रिमूव हो जाएगी। और एडहेसिव मैंने पहले से रिमूव करके रखा था तो इस तरह से ये जो है पुल भी हो जाएगा। अब फ़ोन को सिक्योरली साइड पर रख देंगे और इस battery की जो यहाँ पे ये कनेक्टर स्ट्रिप आप लोग ऊपर देख पा रहे हो उसे हम लोग को जो है निकालना होगा और इस वाली samsung की battery पे जो है इंस्टॉल करना होगा। तो चलिए उसे भी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है vivo की स्ट्रिप हम यहाँ पे डिस्कनेक्ट करेंगे। सो फाइनली बहुत सारी मेहनत के बाद जो है एडेसिव टेप यहाँ पे हो गई है रिमूव। अब जो है इस स्ट्रिप को हमें कट करना होगा और इसमें जो है एनोड और कैथोड को हमें याद रखा होगा और आपको याद रखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी अगर आपको पता होगा कि ये प्लस और माइनस है तो यहाँ पे ये प्लस और ये है माइनस। और उसी तरह से ये samsung की battery पे भी आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे जो है यहाँ पे आपको प्लस दिख रहा होगा और इस तरफ जो आपको माइनस दिख रहा होगा, प्लस माइनस। तो सबसे पहले जो है कट कर लेंगे दोनों स्ट्रिप को।
तो ये vivo की बैटरी की जो स्ट्रिप है यहाँ पे निकल गई है, ये प्लस ये माइनस, इसे रख देंगे यहाँ पे और इस बैटरी को थोड़ा कर देंगे साइड पे क्योंकि उसका यूज़ नहीं है। अब बारी है इस वाली samsung की बैटरी की जो है स्ट्रिप्स कट करने की, तो इसे भी ओपन करना होगा। कुछ इस तरह से यहाँ से ओपन होगी ये। और samsung की स्ट्रिप जो है यहाँ पे कट हो गई है। vivo का स्ट्रिप कनेक्ट करते हैं इस वाली बैटरी पे। तो यहाँ पे मेरे पास जो है स्पार्क कनेक्टर तो नहीं है, तो मैं अपने सोल्डरिंग आयरन से जो इसको वेल्ड करने की कोशिश करूँगा। फाइनल जो है यहाँ पे सोल्डरिंग हो गया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। ये पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पे, ये पॉजिटिव टर्मिनल और यहाँ पे ये नेगेटिव और नेगेटिव। और यहाँ पे मैंने वायर कनेक्शन इसलिए किया है क्योंकि मुझे जो है कनेक्टर इस तरफ लाना था और samsung का जो लोगो था बाहर की तरफ दिखाना था अपने बैक पैनल से। तो इसको जो है अभी मैं यहाँ पे इस तरह से कुछ twist करूँगा, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे मेरा जो कनेक्टर है राइट साइड पे आएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन में जो कनेक्टर है राइट साइड पे दिया गया है। तो इसको मुझे जो है यहाँ पे कनेक्ट करना है। अब इस टर्मिनल पे जो मुझे थोड़ी बहुत टेपिंग करनी होगी और टेपिंग करने के बाद जो है हम इसको पैक कर पाएंगे। तो चलिए कर, करते हैं इसको फटाफट से टेपिंग। तो इस तरह का जो है प्लास्टिक का पीस मैं यहाँ पे लूँगा और इस टर्मिनल को जो है यहाँ पे मैं बैंड कर दूंगा कुछ इस तरह से। सेम इस टर्मिनल को भी बैंड करेंगे हम। तो चलिए आप करते हैं इसको इंस्टॉल और देखते हैं कि ऑन हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो ये है मोमेंट ऑफ द ट्रूथ, क्योंकि बैटरी का मामला है तो यहाँ पे जो है सावधानी बरतनी होती है। और अब तक तो कुछ यहाँ पे मुझे sort circuit जैसा नहीं दिख रहा है। करते इसको ऑन। और फ़ोन हो गया है फिर से अलाइव।
और इस सक्सेसफुली कंप्लीट के बाद अगर इसको मैं अच्छे से कर पाया और ये फ़ोन अच्छे से पैक हो गया तो ये फ़ोन जो है ऑफिशियली दुनिया का सबसे पहला Vivo S one Pro transparent के साथ साथ samsung वाली battery वाला फ़ोन भी हो जाएगा, क्योंकि vivo के अंदर जो है samsung की battery हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ये vivo वाली battery निकालने के बाद। अब देखना ये है कि ये battery जो है इस वाले बैक कवर में फ़िक्स हो पा रही है या फिर नहीं हो पा रही है। तो ये ऑन तो हो गया है और परफेक्टली वर्किंग कर रहा है ये फ़ोन जो है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। कैमरास भी ऑन हो रहे हैं, वीडियो भी यहाँ पे ऑन हो रहा है, कैमरास परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। अब एक बार चार्जिंग में भी इसको जो है लगा के देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो है फ़ोन चार्ज भी हो रहा है, इट मीन्स कि ये जो है battery अच्छे से इसमें वर्क कर रही है। तो चलिए इसको करते हैं फटाफट से पैक और देखते हैं कि ये पैक हो पाता है या फिर नहीं। सो आई होप कि आपको ये जो है मेरा vivo के अंदर samsung की battery यूज़ करने का video अच्छा लगा होगा, और अगर video अच्छा लगा हो तो video को like कर लीजिए, video को शेयर कर लीजिए और इस चैनल को जो है subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।